सब्सक्राइब कीजिए देशी टेक्निकल ग्यान को और इस बेल आइकन को दबाएं लेटिस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल देशी टेक्निकल ग्यान में अज हमारे पास यह दो स्पीकर हैं इनमेशे में से एक का मॉडल नंबर है TG-113 और इसे स्पीकर का मॉडल नंबर है A005 तो आज हमें इन दोनों का एक कंपैरिजन करने वाले हैं और दिखाने वाले हैं कि कौन सा स्पीकर इन दोनों से बैस्ट है कौन सा आपको लेना क्योंकि friends मेरे पार काफी सारे लोगों के मैसी जा रहा है थे कि आप इन दोनों का एक comparison करके दिखाईए वैसे friends मैंने इससे पहले TG 113 और GT 111 का comparison किया है जिसका वीडियो का लिंक आपको description में मिल जाएगा बाकि आज हमें इन दोनों का एक comparison करने वाले हैं और आपको दिखान नहीं किया है तो नीचे एक लाल कलर का बटन है इसे दबा कर आप subscribe कर लिजिए और इसके वरानों बेल आइकन है आप इसे भी दबा लिजी जिससे आप देख पाए हमारे आगे एन वाली वीडियो के प्रेट सबसे पहले तो चली वीडियो को स्टार्ट करते हैं friends अब बाक यह मारी देख ऑफ में और बात करते हैं मैंनी स्पीकर की नहीं हाथ छारिग के भाटम्डे के पांडियो कार्डबोर के चरजिक आप के इसमें और फीरियू रहा जाता है यह फैकर नहीं हितकी दोनों के बॉक्स की कार्ड बूर्ड की भॉक्स है दोनों देखिए अब यह वाला भी खुल लेते हैं इसमें फ्रेंड्स आपको यह केबल मिलती है जो एक चार्डिंग केबल है क्योंकि इसमें ऑक्स की केबल नहीं मिलती मैं आगे आपको बताऊगा के इसमें ऑक्स कैसे चलती है या नहीं चलती है तो आप वीडियो मों पूरा बने चैंड़े या फ्रेंड्स बहुत ही इंडस्टिंग वीडियो होने वाली है आप बिना एसकीप करें वीडियो को पूरा देखिए तो चलिए इस बॉक्स को भी हम साइड में रख देते हैं और बात करते हैं मैं इस पीकर की तो दीखिए हमारे पास यह दोनों स्पीकर आ cloth जाली वाला cloth type का मिल जाता है जिसकी finishing काफी अच्छी लगती है और उपर काफी सारे rubber finish है यहाँ पर आपको सारे option मिल जाते है इसके अंदर वहीं अगर हम A005 की बात करें तो A005 में आपको plastic ही मिलता है पूरा और इसकी भी build quality काफी अच्छी है, काफी heavy feel होता है यह भी speaker हाथ में अगर हम option की बात करें तो इसमें आपको सारे option मिल जाते है यह पर volume minus, volume plus songs, play pause, mood और power on off, इसे साफ songs next और आगे पीछे भी कर सकते हैं गाना वहीं अगर हम A005 की बात करें तो A005 में भी आपको power switch यह मिल जाता है mode का button यह मिल जाता है volume plus, volume minus और यहाँ पर एक और switch मिलता है आपको LED के लिए और यहाँ पर कई लोगों को लगता है कि यह songs play या pause नहीं करता तो songs play या pause के लिए आपको power switch ही मिलता है इससे साफ songs play या pause कर सकते हैं और इसे सॉंह बगएर भी Change कर सकते हैं वॉलिम प्लस माइनस से सॉंङग चेंज कर सकते हैं और पावर ब्टन से सॉंग से प्ले भी कर सकते हैं वस्म smart पाउस भी कर सकते हैं और एक इसमें LED का बटन दिया गया है जिससे आप LED का इसका यहाँ पर दो LED चलती है इसके अंदर इसे आप चेंज कर सकते हैं इसे आफ भी कर सकते हैं मैं आप वो आगे वीडियो में दिखाऊंगा और बाकी अगर हम इसके पोर्ट की बात करें तो TG113 में आपको यह देखिए चार पोर्ट मिलते हैं जिसमें एक आपका चार्जिंग क अगर आपके पास यह स्पीकर है और इसकी आपको OX के आपको OX के बनानी है तो इसका उसकी वीडियो में ने पहले बना रखी है तो आप महाँ जाकर पर उस वीडियो को भी देख सकते हैं तो फ्रेंट्स आपने सारी चीज़ देख लिए कि किसमें क्या है अब बाकी हम जो मेन बात आती है इसकी साउंड की आती है तो इसमें साउंड के लिए फ्रेंट TG 113 में आपको दो स्पीकर दिये गए हैं एक हैं पर और एक हैं पर यहा इन दोने की साउंड सुनाने की कोशिक करता हूँ तब आपको अच्छा संदाद हो जाएगा यह देखे हमारा 113 ओन हो गया है अब कि हम इसे भी ओन कर लेते हैं एक बार तो फ्रेंट्स मैंने दोनों ही स्पीकर को अपने ब्लुटूस से कनेक्ट कर लिया है तो मैं आपको इसकी साउंड सुना देता हूँ सबसे पहले हम सुनेंगे TG 113 की साउंड तो देखे मैं अभी सॉंग्स प्ले कर रहा हूँ बागी में इसकी एक बार वालियम करते ते हूँ ऊपर अब सून सकते हैं के पार इसे havia कैसी है अब मैं ये स्पीकर चलाने वाला हूँ देखिए अब यह वाला speaker play होगा देखिए यह वाला चल चुका है मैं इसके sound के बढ़ा देता हूं इसके sound fully हो चुकी है अब मैं एक बार फिरे इसमें स्रेच करके दिखाता हूं आपको देखिए अब अंदाज लगाई कि किसके sound का रहा है अब हमारा यह वाला speaker चाथा है अब एक बार फिरे मैं इसमें इसमें ला करके दिखाता हूं आपको तो फ्रेंड्स आपने देखा कि इन दोनों ही speaker की आवास कैसी है आपको आवास में अंतर क्या लगा आपको कौन किसी speaker के आवास तेज लगी प्लीस कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं तो मैं आपको बतायता हूं देखिए TG 113 की आवास है तो काफी तेज क्योंकि इसके अंदर दो speaker लगे हुए हैं इसके आवास तो फ्रेंड्स काफी तेज है लेकिन इसके आवास में एक प्रॉब्लम यह है कि जब इसके आवास आप फुल करते हैं तो एक वाइबरेट सा ह sound quality बहुत clear है बहुत clear sound आती है और इसके अगर sound आप फुल भी करते हैं तो इसमें आपको कोई vibrate देखने को नहीं मिलेगा बिल्कुल clear sound आपको मिलेगी थोड़ी सी इसकी आवास तो कम लगेगी आपको इसके मुकाबले TG 113 के मुकाबले इसके आवास तो आपको कम लेकिन sound इसकी ज़्यादा clear है और अगर हम battery backup की बात करें friends तो दोनों का battery backup आपको same ही मिल जाता है लगबग 3-4 घंटे दोनों speaker का battery backup आपको मिल जाएगा और वहीं अगर हम इसके FM बगेरा की बात करें तो दोनों ही speaker में आपको FM का support मिल जाता है आप इन दोनों में FM बगेर इसकी बात करें friends तो price भी लगबग same ही है इनके 10-200 रूपे उपर नीचे हो सकता है अलग-अलग website पर क्योंकि हर website पे इनके अलग price होते हैं अगर मैं अपने personally के लिए बात करूँ friends अगर मैं इन दोनों में से एक speaker लेना हो तो मैं शायद इस speaker के साथ जाँगा एव 005 के साथ जाँगा क्योंकि एक तो देखने में काफी stylish लगता है speaker देखने में काफी stylish है और यह lighting का option है इसके अंदर वो इसे और अच्छा मना देता है और इस lighting को आप change भी कर सकते हैं यहाँ पर इस lighting का button दिये गया है जैसे जैसे आप click करेंगे तो यह अलग-अलग तरीके से जलना स्टार्ट हो जाएगी तो यह songs बजने पर काफी अच्छी लगती है और इसकी आवाज भी friends इससे जादा अच्छी आवाज है वैसे speaker की थोड अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी है तो बीडियो को लाइक करें और ऐसी ही और बीडियो दिखने के लिए प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरू करें दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में धन्यवाद